अस्सलाम वालेकुम Areen's kitchen में आप सभी का welcome है। तो आज आपके लिए लेके आए हम बहुत ही मज़े से स्टार्टर की रेसिपी। तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और बोनलेस मटन से हम ये बनाकर रेडी कर सकते हैं। आप बोनलेस चिकन से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं ना कितने ज़्यादा टेस्टी दिख रहे हैं, अच्छे से सॉफ्ट बनकर रेडी होते हैं, बहुत ही चटपटे से। तो अच्छे खासे गर्मा गर्म ये हमारी बोटी रेडी होती है और चटनी के साथ, प्याज के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप भी ज़रूर इस तरह बनाकर ट्राई कर सकते हैं। जब बकरा ईद की जब मटन आएगा तो इसमें से आप इसी तरह बनाकर खा सकते हैं। तो यहाँ पर ये लच्छेदार प्याज के साथ, नींबू के साथ तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो चलो आज रेसिपी देख लेते हैं। इसके लिए हमको लगेगा बोनलेस मटन। तो मटन लिया है हमने 700 ग्राम और यहाँ पर हल्का सा फैट्स भी रहेगा ना, चर्बी तो भी चल जाएगा। तो यहाँ पर ये मटन लिया है हमने। अब इसको हमने अच्छे से धोकर छोटी छोटी बोटियों में कट कर लिया था, ठीक है, इस तरह से, ताकि बोटी अगर छोटी रहे ना तो पकने में आसानी होगी और अच्छे से सॉफ्ट बनकर रेडी हो जाएगी। और अब इसके अंदर कुछ मसाले डालते हैं। तो आधा चम्मच हमने डाला है हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर डाल देंगे आधा चम्मच। आधा चम्मच डाल दिया हमने ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच डाल देंगे हम काला मिर्ची का पाउडर। अब इसके अंदर नमक जाएगा टेस्ट के हिसाब से। और अब डालेंगे हम छोटी जो चाय की चम्मच आती है ना, वो दो चम्मच भर का अदरक लहसुन का पेस्ट। अब डालेंगे कश्मीर रेड चिली पाउडर, इससे कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। और अब डालेंगे हम यहाँ पर दो से तीन टेबलस्पून भरकर दही, दो टेबलस्पून भी आप डाल सकते हैं। तो ये हमने तीन टेबलस्पून के करीब डाल दिया है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सारी चीज़ें हमने डाल दी है। नींबू का रस भी आप डाल सकते हैं, हमारे पास नहीं था तो हमने स्किप कर दिया है, ठीक है। अब मसाला अच्छे से लगाकर इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे, ताकि जो भी मसाले हमने लगा रहे हैं ना वो अच्छे से मटन के अंदर एब्जॉर्ब हो जाए, तो उससे मटन हमारा अच्छे से टेस्टी लगेगा। तो 20 मिनट के बाद हमने एक कुकर लिया है। कुकर में जो मटन हमारा है यह हम डाल देंगे और इसके अंदर हम पानी डाल देंगे। तो आधा कप के करीब हमने पानी लिया है, टोटल आधा ग्लास, ठीक है। जितना हमारा मटन पकने के लिए टाइम लगेगा ना उस हिसाब से आप पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसको 10 से 12 सीटी लेंगे। हमने 10 से 12 सीटी लिए है। अगर आपका मटन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है ना तो आप आठ सीटी या चार सीटी, जो भी आपका हिसाब है मटन गलाने का, उस तरह से आप एडजस्ट करें। तो यहाँ पर 12 सीटी के बाद हमने इसे खोल लिया है और यहाँ पर आपको हम दिखा देते हैं। तो आप देख सकते हैं पानी भी इसमें बहुत ही कम रह गया है। ये मटन थोड़ा सा सख्त था, इसके लिए हमको पकने के लिए बारह सीटी लेना पड़ा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मसाला भी इसका हल्का सा ड्राई कर लिया है हमने। अब गैस की फ्लेम हम बंद कर देंगे।
और इसको ठंडा कर लेंगे। ठीक है, तो इस तरह से हमने बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करना है, हल्का सा इसमें पानी जो है, ये जो मसाला है ये रहने देना है ताकि जो बाकी की चीज़ें हम डालेंगे ना तो अच्छे से मटन को कोट कर जाए। तो इसकी गैस की फ्लेम हम बंद कर देते हैं और इसको निकाल कर हम ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये मटन हमारा किस तरह से दिख रहा है ना, बहुत ही मज़ेदार। आपको तोड़ कर दिखा देते हैं तो ये देख सकते हैं मटन हमारा अच्छे से गल गया है। अब मटन को हमने अच्छे से ठंडा कर लेना है, बाद में इसके अंदर बाकी के मसाले डालते जाएंगे। तो सबसे पहले हमने लिया एक चम्मच तेल, एक चम्मच क्रश किया हुआ धनिया, एक आधा चम्मच के करीब गरम मसाला, एक चम्मच के करीब Kashmir red chilli powder, chilli flakes लिए है, एक चम्मच कसूरी मेथी लिए हमने आधा चम्मच, और चाट मसाला लिया है हमने आधा चम्मच। तो ये सारे मसाले इसके अंदर डालेंगे। तिल और क्रश किए हुए धनिया से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ठीक है, और यहाँ पर थोड़ा सा हम फूड कलर डाल देते हैं ताकि जो मटन है ना उसका कलर अच्छा सा बढ़िया सा आ जाए। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सारे मसाले हमने दिए हुए हैं तो आप उस तरह से डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने सारे मसाले लगा लिए हैं। अब इसके लिए हम यूज़ करेंगे एक टेबलस्पून भरकर मैदा और एक टेबलस्पून ही भरकर हमने लिया है कॉर्नफ्लावर। तो ये चीज़ें हम इसे अच्छे से लगा सकते हैं। अगर थोड़ा सा ड्राई लगे ना तो हल्का सा पानी का छींटा मार सकते हैं। ठीक है, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हल्के हाथों से करना है मिक्स, क्योंकि मटन हमारा पका हुआ है तो टूट सकता है। इसके लिए हल्के हल्के हाथों से अच्छे से मिक्स करें, सारी जगह पे अच्छे से कोट हो जाए। जो कॉर्नफ्लावर और मैदा डाला है उससे ही हमारे जो ये बोटी कबाब है ना ये अच्छे से क्रिस्पी बनेंगे। तो यहाँ पर मसाला हमने अच्छे से लगा लिया है, यहाँ पर देख सकते हैं आप। तो इसको अब हम साइड में रख देंगे और तेल हम ले लेंगे गरम करने। तो इस तरह से हम एक एक उठाकर डालते जाएंगे। ठीक है, देख सकते हैं ना मसाला पूरे तरह से लगा हुआ है। तो हम तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है तो हम यहाँ पर इसको डाल देते हैं। आराम आराम से सारी बोटियाँ डाल देंगे। गैस की फ्लेम हमने अभी मीडियम रखी है, बाद में हम इसकी गैस की फ्लेम फास्ट कर देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल मसाले हैं ना हमारे अच्छे से कोट हुआ है ना मटन पे, तो बिल्कुल निकलेगा नहीं, अच्छे से क्रिस्पी बनकर रेडी हो जाएगी हमारी ये बोटी। यहाँ पर देख सकते हैं ना। हाँ, और ये है ना हमको चार से पाँच मिनट ही फ्राई करनी है, क्योंकि मटन हमारा पका हुआ है, ऊपर से हल्का सा क्रिस्पी हो जाए ना तो फिर हम इसको निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हमारा मटन अच्छे से बोटी हमारी क्रिस्पी हो चुकी है, ये देख सकते हैं आप कितनी बढ़िया सी दिख रही है ना। तो इसको अब हम निकाल लेंगे, किसी भी पेपर टॉवल पर निकाल सकते हैं।
तो यहाँ पे सारे मटन के पीसेस हमने निकाल लिए। ये हमारी chatkara boti बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। तो आप भी इस तरह से ज़रूर बनाकर ट्राई करें और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।